वंदे मातरम। मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy. आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 12th में चैप्टर नंबर 3 जिसका नाम है National Income and Its Aggregates। इसमें हम लोग बात करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बिना टाइम वेस्ट करे हम लोग डायरेक्टली स्विच करते हैं किस पे, अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में। इसमें होने क्या वाला है कि हम लोग ऑप्शन से भी क्वेश्चन बनाएंगे। ये हमारा सफरनामा फिर से शुरू होता है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं National Income and Its Aggregate के multiple choice question. Question number 1 आता है यहाँ पे। सबसे पहले बोलता है डोमेस्टिक इनकम का मतलब क्या होता है, मतलब इसको सिंबॉलिक फॉर्म में हम लोग क्या लिख सकते हैं। तो ये बोलता है जीडीपी एमपी लिख सकते हैं क्या, एनडीपी एफसी लिख सकते हैं क्या, एनएनपी एट एमपी लिख सकते हैं क्या, या जीएनपी एट एफसी लिख सकते हैं क्या। तो जीडीपी एमपी हम लोगों को पता है, हम लोग दो तरीके से इस्तेमाल करते हैं इसको। एक तो इनकम मेथड में कर सकते हैं, सॉरी इनकम मेथड में नहीं कर सकते सर जी, इनकम मेथड तो गलत हो गया, इनकम मेथड तो पूछा ही गया है ना भाई। चलिए इनकम मेथड में नहीं करेंगे हम लोग, तो कहाँ करेंगे सर जी, दो इसमें करेंगे। सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं इसको यूज, इसको यूज कर लेते हैं हम लोग वैल्यू एडेड मेथड में और एक्सपेंडिचर मेथड में, ठीक है भाई। चलिए एनडीपी एट एफसी का इस्तेमाल कहाँ होगा, तो सर डोमेस्टिक इनकम में होगा, ठीक है ना। तो हम लोग इसको और क्या बोल सकते हैं सर, ये इनकम मेथड का भी पार्ट है। एनएनपी एमपी का मतलब होता है डिस्पोजेबल इनकम। चलिए आगे जीएनपी एट एमपी का मतलब होता है gross national product at factor cost. तो डोमेस्टिक इनकम का मतलब क्या होगा भैया, यहाँ पे एनडीपी एट एफसी। क्या होगा भैया, एनडीपी एट एफसी। ये बात हम लोग को बिल्कुल अच्छी तरीके से याद रखना है। आंसर बिल्कुल हमारा सही है। आगे बढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 पे आते हैं। National Income का मतलब क्या होता है, तो National Income का मतलब होता है sir NNP at FC, net national product at factor cost. तो आंसर हमारा 100% सही है, net national product at factor cost. चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग इसी के साथ। बोलता है the difference between the gross and the net is, हम लोगों को पता है ग्रॉस वैल्यू हमेशा किसी भी प्रोडक्ट की ज्यादा होती है, नेट वैल्यू हमेशा किसी भी प्रोडक्ट की कम होती है, और ग्रॉस और नेट के बीच में जो डिफरेंस आता है उसको हम लोग बोलते हैं डेप्रिसिएशन। क्या बोलते हैं सर जी, डेप्रिसिएशन। ध्यान से सुनिएगा, तो ये डेप्रिसिएशन यहाँ दिया हुआ है, एनएफआईए दिया हुआ है, ये हमें पता है किसके बीच का डिफरेंस होता है सर जी, national और डोमेस्टिक के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको एनएफआईए बोलते हैं। एनआईटी का मतलब क्या होता है सर जी, तो एनआईटी का मतलब होता है indirect taxes minus subsidies. Okay, तो क्वेश्चन के हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए सर जी, आंसर होना चाहिए depreciation is the correct answer. चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग इसी के साथ।
क्वेश्चन नंबर फोर पे आता है, domestic income is which concept. किस चीज का कॉन्सेप्ट है डोमेस्टिक इनकम? क्या national कॉन्सेप्ट है, क्या ये इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है, क्या ये टेरिटोरियल कॉन्सेप्ट है, या ये नन ऑफ the above है? हम लोगों को ये पता है कि डोमेस्टिक इनकम का मतलब होता है कंट्री के अंदर, और कंट्री का अंदर का जो पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं टेरिटरी। हम लोगों ने चैप्टर नंबर टू में इकोनॉमिक टेरिटरी भी पढ़ा था, याद करिए। तो यहाँ पे डोमेस्टिक इनकम जो है किसका पार्ट होना चाहिए सर जी? टेरिटोरियल पार्ट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? टेरिटोरियल पार्ट होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। आंसर बिल्कुल सही है हमारा फोर्थ का। फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं, national income is which concept. National income जो है वो किस चीज का कॉन्सेप्ट है? टेरिटोरियल है, national है, इकोनॉमिकल है, या नन ऑफ the above है? तो ये क्या होना चाहिए भैया? National Income मतलब कंट्री के लेवल पे जो काम हो रहा है उसको हम लोग किस एंगल्स में ले सकते हैं या किस तरीके से हम लोग ले सकते हैं। तो मेनली इसको हम लोग लेंगे कौन से लेवल पे लेंगे भैया? तो ये national लेवल पे, मतलब हम लोग बोल सकते हैं कंट्री के लेवल पे, कंट्री के लेवल पे जो इनकम आती है उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे National Income. क्या बोलते हैं भाई? National income. चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग इसी के साथ। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स बोलता है the difference between the domestic income and the national income is known as, क्या होगा भैया? तो ये होगा एनएफआईए। क्या होगा दोस्तों? NFIA, net factor income from abroad. और इसके लिए मैंने याद करवाया था भैया आपको FIFA, factor income from abroad minus FITA, FITA मतलब फैक्टर इनकम टू अब्रॉड। तो इसका डिफरेंस जो है उसको हम लोग बोलते हैं एनएफआईए। और डोमेस्टिक इनकम और National Income का जो डिफरेंस होता है उसको भी क्या बोलते हैं हम लोग यहाँ पे? एनएफआईए। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए सर जी आंसर? तो आंसर होगा यहाँ पे एनएफआईए। क्या होगा आंसर सर जी? एनएफआईए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। How is GDP different from NNP at FC? तो हम लोग को ये पता है कि जो भी चीजें निकालनी है उसको हम लोग हमेशा लेफ्ट में लिखते हैं और जो चीजें गिवन होती है उसको हमेशा हम लोग राइट में लिखते हैं। चलिए देखते हैं हम लोग जीडीपीएमपी और एनएनपी एफसी। राइट से लेफ्ट जाएंगे तो नेट से क्रॉस पे जाएंगे तो प्लस करना पड़ेगा आपको डेप्रिसिएशन, ठीक है। ये हो गया national, ये हो गया डोमेस्टिक। National से डोमेस्टिक पे जाएंगे तो माइनस करना पड़ेगा सर जी एनएफआईए, और एफसी से एमपी पे जाएंगे तो प्लस करना पड़ेगा सर जी एनआईटी। एनआईटी का फॉर्मूला होता है IT minus subsidies. चलिए तो ये पूछ रहा है कि क्या इसमें अंतर है, तो अंतर तो तीनों का है भैया। एनएफआईए भी आएगा जिसको हम लोगों ने याद करा है किससे भैया? फीफा माइनस फीटा से। कुछ याद आ रहा होगा आपको, एनआईटी कैसे आएगा भैया? तो IT minus subsidies से आएगा। डेप्रिसिएशन को और क्या बोल सकते हैं? कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल भी बोल सकते हैं भैया। चलिए ऑल ऑफ the above, तो आंसर क्या होना चाहिए सर जी इसका? All of the above answer होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग इसी के साथ, एक एक कॉन्सेप्ट हम लोग याद भी करते हुए चल रहे हैं और क्वेश्चन भी सॉल्व करते हुए चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एट पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या बोलता है? Market price includes, market price में क्या इंक्लूड होता है? तो सरकार अगर आप कोई भी सामान बनाओगे तो क्या मांगेगी आपसे? टैक्स मांगेगी। तो मतलब इसमें क्या इंक्लूड होना चाहिए sir ji? Net indirect tax. अगर मार्केट प्राइस में से अगर नेट इनडायरेक्ट टैक्स निकाल दोगे तो क्या बन जाएगा आपका भैया? फैक्टर कॉस्ट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? Factor cost. तो इसी के साथ आंसर क्या होगा sir ji? Net indirect tax is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। The word national in national income means, ये national जो वर्ड यूज हो रहा है National Income में, इसका मतलब क्या होना चाहिए यहाँ पे? तो यहाँ पे क्या बोलता है भाई? <clears throat> Goods produced by normal resident, goods produced in domestic territory, services produced by normal resident, both A and C. तो हम लोगों को पता है गुड्स एंड सर्विसेज। अब National Income की हम लोग डेफिनेशन की बात करें तो वो it refers to the क्या बनाना, किसका? Production of goods and services within a year, मतलब वो फाइनेंशियल ईयर होगा। और किसने बनाया? तो हमारी कंट्री के लोगों ने भी बनाया और फॉरेनर्स ने भी मिलकर बनाया, तो उनको मिलते हैं हम लोग कुल मिला के क्या? National income. It refers to the production of goods and services by the resident of the country and by the foreigners in an accounting year is known as national income. तो National Income के हिसाब से ये और ये दोनों चीजें इसमें आना जरूरी है दोस्तों। चलिए डोमेस्टिक टेरिटरी की बात करेंगे तो वो जीडीपी एट एमपी में चले जाएगा, तो इसके कारण आंसर क्या होगा सर जी हमारा? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोलता है? The word gross means, gross का मतलब क्या होता है? मैंने कहा था किसी भी चीज की एक्चुअल वैल्यू शोरूम में जितनी होती है उसको ग्रॉस वैल्यू कहा जाता है। चलिए इंक्लूसिव ऑफ एनएफआई, एनएफआई तो national और डोमेस्टिक का डिफरेंस होता है, inclusive of the indirect tax, ये जो डिफरेंस होता है वो किसका होता है भैया? तो <clears throat> डायरेक्ट और इनडायरेक्ट का होता है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन जो दिया हुआ है उसको बोलते हैं हम लोग एक्सक्लूसिव ऑफ डेप्रिसिएशन, और बोलता है inclusive of depreciation. Gross value हमेशा ज्यादा होती है, तो हम लोग को पता है कि ग्रॉस और नेट का जो बच्चों डिफरेंस होता है वो होता है डेप्रिसिएशन, ठीक है ना। चलिए भैया, तो अगर मैं ग्रॉस से नेट पे जाऊंगा तो डेप्रिसिएशन को क्या करना पड़ेगा भैया? माइनस करना पड़ेगा। और नेट से अगर मैं ग्रॉस पे जाऊंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा? डेप्रिसिएशन को प्लस करना पड़ेगा। तो ग्रॉस में डेप्रिसिएशन क्या होगा भाई साहब? जुड़ा हुआ होगा। क्या होगा? ग्रॉस में डेप्रिसिएशन जुड़ा होगा, इसलिए हम लोग क्या बोलेंगे? इंक्लूसिव ऑफ डेप्रिसिएशन। क्या बोलेंगे यहाँ पे? Inclusive of depreciation. चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आते हैं। प्रोडक्ट का मतलब यहाँ पे क्या होता होगा?
तो क्वेश्चन नंबर 11 में बोलता है इंटरमीडिएट गुड्स होगा, ट्रांसफर पेमेंट होगा, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज होगा, या बोथ ए एंड बी होगा यहाँ पे। तो आपसे ये पूछता है कि ये जो प्रोडक्ट है यहाँ पे, जिसको हम लोग यहाँ पे देखिए जीडीपी, ये जो पी है इसका मतलब यहाँ पे होता है दोस्तों प्रोडक्ट। तो इस प्रोडक्ट का मतलब होता है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, क्योंकि while calculating the national income you have always taken the final goods and services, not the intermediate goods और इंटरमीडिएट कंजप्शन। तो आंसर क्या होना चाहिए इसके हिसाब से सर जी? तो आंसर होगा फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 12 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 क्या बोलता है यहाँ पे? बोलता है फैक्टर कॉस्ट क्या होगा, is the market value, money value, transfer value या नन ऑफ द अबव। अब हम लोगों को पता है मार्केट वैल्यू का मतलब सीधा सीधा हम लोग यहाँ पे एमआरपी बोल सकते हैं या मार्केट प्राइस बोल सकते हैं। मनी वैल्यू का मतलब होता है उसमें जितना पैसा लगाया है। तो फैक्टर कॉस्ट का मतलब होता है किसी चीज को बनाने का जो खर्चा लगा है उसको बोलते हैं हम लोग यहाँ पे मनी वैल्यू। ट्रांसफर वैल्यू वो जो बिना मेहनत के मिले उसको बोलते हैं हम लोग यहाँ पे ट्रांसफर वैल्यू। तो इसके अकॉर्डिंगली आंसर क्या होना चाहिए sir ji? Money value is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 13 पे आते हैं। बोलता है how many aggregate does national income have. National income में कितने एग्रीगेट्स यहाँ पे आते हैं? तो National Income में एग्रीगेट आते हैं सर जी कितने? 8 एग्रीगेट्स आते हैं। कितने आते हैं सर जी? 8। ठीक है, चलिए। और National Income को सिंबलाइज फॉर्म में कैसे लिखा जाता है सर जी? तो N N P at F C के फॉर्म में लिखा जाता है। किस फॉर्म में लिखा जाता है? N N P at F C के फॉर्म में लिखा जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे आंसर बिल्कुल सही है। बोलता है market price is the, market price क्या होता है भैया? क्वेश्चन नंबर 14 में पूछता है। तो market value, money value, transfer value. तो मार्केट प्राइस इन तीनों में से कुछ भी नहीं होता है। मतलब आंसर क्या होगा सर जी हमारा? क्या होगा भैया? मार्केट प्राइस को, सॉरी यहाँ पे क्या बोल सकते हैं हम लोग, यहाँ पे मार्केट प्राइस को मार्केट वैल्यू भी तो बोल सकते हैं हम लोग। मैंने अभी बताया था आप लोगों को कि इसको मैं यहाँ पे एमआरपी लिख रहा हूं। क्या लिख रहा हूं? मैक्सिमम रिटेल प्राइस। तो मार्केट प्राइस को हम लोग इसकी मार्केट वैल्यू भी यहाँ पे बोल सकते हैं। चलिए, जो कि सबसे ज्यादा वैल्यू होती है किसी चीज को बेचने की। Which of the following is a domestic concept, इनमें से कौन सा जो है वो डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट है आपसे यहाँ पे पूछा गया है। तो डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट क्या कौन सा हो जाएगा भैया यहाँ पे? NDP at MP, NDP at FC, GDP at MP या ऑल ऑफ द अबाउ। तो इसमें NDP at MP, NDP at FC और जीडीपी एट एमपी ये सब जो है ये डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट कहलाता है। क्या कहलाता है? मतलब ये within the domestic territorial of that country होता है, इसीलिए ये सब डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट कहलाता है। इसलिए all of the above is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं हम लोग इसी के साथ। Which of the following is not a national concept, country level पे कौन सा इसमें से कॉन्सेप्ट यहाँ पे नहीं है। चलिए, तो बोलता है GDP at FC, NNP at MP, GNP at FC और एनएनपी एट एफसी। देखिए यहाँ पे ये सारे जो है National Income के कॉन्सेप्ट होते हैं और सिर्फ जीडीपी एफसी जो है वो डोमेस्टिक का कॉन्सेप्ट होता है, ना कि national का। तो इसके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए सर जी? तो आंसर क्या हो जाएगा सर? ए। आंसर हो गया ए। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 पे आते हैं। The difference between the NNP at MP and the FC is, मैंने ये बताया था कि हम लोग यहाँ से राइट से लेफ्ट जाएंगे तो एफसी और एमपी का डिफरेंस क्या हो जाता है? <clears throat> एनआईटी। एनआईटी का फॉर्मूला आईटी माइनस सब्सिडीज, क्या होगा? आईटी माइनस सब्सिडीज, ठीक है। चलिए तो आईटी माइनस सब्सिडीज एनआईटी ये दिया हुआ है, तो आंसर हो जाएगा 17 का सी। क्या हो जाएगा आंसर 17 का सी। चलिए आगे बढ़ेंगे। Which are the following is the national concept, कौन सा national कॉन्सेप्ट है भाई इसमें? तो ये सारे के सारे हमारे कौन से होते हैं सर जी? National कॉन्सेप्ट होते हैं। कौन से होते हैं? National कॉन्सेप्ट होते हैं। चलिए तो हम लोग को यहाँ पता है जीएनपी एट एमपी का मतलब होता है gross national product at market price, net national product at factor cost, और ये होता है net national product at market price, जिसको हम लोग यहाँ पे डिस्पोजेबल इनकम भी बोल सकते हैं और यहाँ पे इसको ग्रॉस national डिस्पोजेबल इनकम भी यहाँ पे कह सकते हैं। चलिए आगे ये बोलता है डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट की बात करेंगे तो डोमेस्टिक कॉन्सेप्ट इसमें कौन सा नहीं है पूछा है, तो एनएनपी एट एमपी जो है डिस्पोजेबल इनकम का कॉन्सेप्ट है, इसीलिए आंसर क्या होगा यहाँ पे एनएनपी एट एफसी। क्या हो जाएगा? एनएनपी एट एफसी। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 20 पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोलता है भाई यहाँ पे? क्वेश्चन नंबर 20 बोलता है if NFIA is negative, NFIA negative है, एनएफआईए कैसे आएगा? तो हम लोगों ने याद कर लिया है sir ji, FIFA minus FITA, factor income from abroad minus factor income to abroad. अब ये अब्रॉड को मैं रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड भी लिख सकता हूं, कोई इशू नहीं है। चलिए तो इसके बीच का जो डिफरेंस होता है उसको सर जी कहते हैं हम लोग एनएफआईए। अब एनएफआईए पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, या जीरो एनएफआईए भी हो सकता है। अब पॉजिटिव कब होगा? जब फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड जो है वो ज्यादा होगा, फैक्टर इनकम टू अब्रॉड जो है वो कम होगा। फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड कम होगा, फैक्टर इनकम टू अब्रॉड जो है ज्यादा होगा। और जीरो कब होगा? जब दोनों ही चीजें क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी, मतलब फीफा और फीटा दोनों ही क्या हो जाएंगे सर जी, बराबर हो जाएंगे। चलिए अब यहां बोलता है factor income to abroad will be less than factor income to, uh, from abroad, factor income to abroad will be equal to factor income from abroad, factor income to abroad will be more, to abroad will be more and the factor income from abroad will be less. तो इसका आंसर क्या होगा सर जी? आंसर होगा सी। देखिए नेगेटिव कब होता है? जब फीफा कम होता है और फीटा क्या होता है, ज्यादा होता है। तो ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा एग्जाम तक के। आंसर है ट्वेंटियथ का सी। चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 21 पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 बोलता है इफ एनएफआईए इज जीरो, अगर एनएफआईए जीरो है तो क्या कंडीशन यहाँ पे फुलफिल होगी?
Domestic income will be more than national income, domestic income will be equal to national income, domestic income will be less than national income या नन ऑफ द अबव। तो इसके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए भैया यहाँ पे कि जब डोमेस्टिक इनकम क्या हो जाए, इक्वल हो जाए National Income के, तब एनएफआईए क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? जीरो हो जाएगा। ये बात हम लोग को एग्जाम में याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर 22 पे हम लोग स्विच करते हैं यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 को समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। If NFIA is positive, तो क्या कंडीशन बनेगी भैया? एनएफआईए जो है पॉजिटिव है तो NDP at FC is equal to NNP at FC, NDP at FC is greater than NNP FC, NDP at FC is less than NNP at FC या नन ऑफ द अबव। तो इसमें क्या आंसर बनेगा भैया यहाँ पे? NDP at FC is less than NNP at FC। ये अगर कंडीशन बनती है यहाँ पे तो यहाँ पे एनएफआईए क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। मतलब क्या हो जाए भैया, national ज्यादा हो जाए और डोमेस्टिक कम हो जाए तो ऑटोमेटिकली हमारा क्या हो जाएगा भैया, एनएफआईए पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास पैसा ज्यादा आ रहा है, हमारे पास पैसा यहां से अपनी कंट्री से जो जा रहा है पैसा वो कम जा रहा है। ठीक है, चलिए, if net indirect taxes are negative, अगर एनआईटी मान लेते हैं नेगेटिव हो जाए तो ये कब हो सकता है, ये आपसे पूछ रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे बोलता है factor cost will be less than market price, factor cost will be more than market price, factor cost is equal to market price. ये तो होगा नहीं, ये भी होगा नहीं, तो दो ही बचे यहाँ पे। ये बोल रहा है एनआईटी जो है वो नेगेटिव हो जाए, मतलब फैक्टर कॉस्ट जो है, मतलब जो पैसा आप लगा रहे हैं वो ज्यादा हो जाए और जो पैसा आ रहा है वो क्या हो जाए भाई, कम हो जाए। Factor cost will be more than market price, तो it is a impact of negative net indirect tax. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 23 के बाद क्वेश्चन नंबर 24 पे मैं आता हूं। क्वेश्चन नंबर 24 बोलता है डेप्रिसिएशन can never be, depreciation क्या नहीं हो सकता, जीरो नहीं हो सकता, पॉजिटिव नहीं हो सकता, नेगेटिव नहीं हो सकता, नन ऑफ these तो हो ही नहीं सकता। डेप्रिसिएशन कभी भी जीरो हो सकता है भाई। Depreciation can be never be, क्या नहीं हो सकता, जीरो नहीं हो सकता है क्या, पॉजिटिव नहीं हो सकता क्या, या नेगेटिव नहीं हो सकता। तो डेप्रिसिएशन कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, क्यों? क्योंकि इसकी जीरो या तो कुछ ना कुछ वैल्यू हमेशा रहती है। तो इसके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए सर जी, तो negative is the correct answer. आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 पे। All domestic variations are national concept, territorial concept, economical concept या नन ऑफ द अबाउट। ठीक है, तो डोमेस्टिक जो होता है हमारी बाउंड्री के हिसाब से काम करता है, बाउंड्री का मतलब होता है टेरिटरी, है ना। तो यहां पे क्या होना चाहिए सर जी, टेरिटोरियल कॉन्सेप्ट, याद रहेगा। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26, which of the following is a method to calculate national income? कौन सा तरीका है National Income को कैलकुलेट करने का? तो वैल्यू एडेड मेथड में हम लोगों को सिंबलाइज फॉर्म पता है क्या होता है, GDP at MP. Income method का फॉर्म पता है हम लोगों को, symbolise form NDP at FC.
एक्सपेंडिचर भी जो है वो जीडीपी एट एमपी से निकलेगा। मतलब तीनों तरीके से हम लोग National Income निकाल सकते हैं। मतलब एनएनपी एट एफसी को फाइंड आउट आप लोग कर सकते हैं। तो all of the above is the correct answer. चलिए, तो आंसर क्या होना चाहिए sir ji? All of the above is the correct answer. चलिए यहाँ पे देखिए, value added method is also known as value added method को और क्या बोल सकते हैं? प्रोडक्ट मेथड, इन्वेंट्री मेथड या नेट आउटपुट मेथड या ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, तो हमें ये पता है कि इसको प्रोडक्ट मेथड, इन्वेंट्री मेथड और नेट आउटपुट मेथड तीनों यहाँ पे इसको बोलते हैं। चलिए, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया भैया, तीनों मेथड के ये अलग अलग सिनोनिम मिल गए हम लोगों को। Which aggregate of national income is constituted from the value added method? किससे हमें पता चलता है वैल्यू एडेड मेथड का, ठीक है ना। तो एनडीपी एट एफसी, इसका मतलब तो भैया डोमेस्टिक इनकम होता है। चलिए, GDP at MP, GDP at FC, ये तो फैक्टर कॉस्ट हो गया, ये एनडीपी एट मार्केट प्राइस हो गया। मतलब जी वैल्यू एडेड मेथड निकालना है तो हमें हमेशा लेना पड़ेगा जीडीपी एट एमपी। क्या लेना पड़ेगा sir ji? GDP at MP is the correct answer. तो क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर क्या हो जाएगा भैया? GDP at MP. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ। और production units are grouped into, कितने सेक्टर्स में इसको बांट सकते हो आप लोग, ठीक है। तो इसको हम लोग प्राइमरी सेक्टर जो जनरली होता है रॉ मटेरियल का सेक्टर या रॉ मटेरियल का पार्ट, टर्शरी सेक्टर जिसको हम लोग सर्विस सेक्टर के नाम से जानते हैं, तीसरा हो गया सेकेंडरी सेक्टर जिसको हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, और ऑल ऑफ द अबव मतलब तीनों का ही कॉम्बिनेशन है क्या। तो यहाँ पे बोल रहा है प्रोडक्शन तो तीनों सेक्टर की मदद से ही हो पाता है, इसके बिना नहीं हो सकता। ओके, चलिए, तो आंसर क्या होगा sir ji? All of the above. Which of the following is not included while calculating national income through value added method? क्या नहीं लेना है आपको? क्या इंटरमीडिएट गुड्स नहीं लेना है, सर्विसेज फॉर सेल्फ कंजप्शन नहीं लेना है, सेकंड हैंड गुड्स नहीं लेना है, या ऑल ऑफ द अबव नहीं लेना है। ठीक है, अब हमें पता है कि National Income जब कैलकुलेट करते हैं तो हमेशा हम लोग क्या लेते हैं भैया? फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज। तो इंटरमीडिएट गुड्स का मतलब रॉ मटेरियल हो गया, और सर्विसेज फॉर सेल्फ कंजप्शन मतलब पर्सनल यूज हो गया। यहाँ पे सेकंड हैंड गुड्स कभी भी कैलकुलेशन में नहीं लिए जाते। ऑल ऑफ द अबव, तो क्या National Income के कैलकुलेशन में इसमें से कुछ भी नहीं लेते? तो बिल्कुल सही बात है, इनमें से कुछ भी नहीं लेते। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए सर जी? आंसर होना चाहिए ऑल ऑफ द अबव। क्या होना चाहिए answer? All of the above. तो इसी के साथ हमारा जो एमसीक्यू पैटर्न चैप्टर नंबर 3 है Macroeconomics का, वो खत्म होता है। ये सफरनामा बहुत शानदार रहा और हम लोगों ने बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे समझे। ऐसे ही और वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। करना है एक छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है, तो बने रहिए मेरे साथ। Thanks for watching all.